हाउ रू फीक्स सैमसंग ग्रेंट मेक्स कीप्स टर्निंग ओफ प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है सैमसंग के डिवाइस में इस प्रॉब्लम को य वीडियो को आँ तक देखेगा ठीक है जो भी सॉलुशन बताऊंगा उसको फोलो करना है एंड आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम है जो बार-बार स्वीच ओफ हो रहा है जो यह बार-बार यहाँ पर ओफ हो रहा है उसको आप फिक्स कर पाऊगे वीडियो शुरू करने स पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप ऑन-लाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो शुर देखे कि शेडूल ओन है या नहीं है ठीक है तो आप उसको बंद करें बेटरी एन डिवाइस केर में जाकी भी दोस्तों आप चेक कर सकते ट्री डॉट्स ऑटमेटेशन एंड रिस्टार्ट टाइमिंग जो है उसको भी आप बंद कर दे और एडेप्टिफ पावर इंस्टॉल किया अपने मॉबार पर उसको इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों यहां पर आपका जो मुबार वार और स्विच्व कुव रहें तो उस एप्लिकेशन को डिलेट करें या फिर आपकी मॉबार पर करणा अप्लिकेशन जो कि कमई ब्यविट एफिक य stoked हो सकते ज अगर आपने कोई भी आन्नोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है तो उन एप्स को भी डिलेट करें ठीक है तो सारे चीज़ यहां पर आपको फोलो करना है अगर आपके मुबाइल पर कभी सब्सक्राइब करते रहते तो उनको भी बन करें और इस तरह के से दोस्तों आ जाए बैटरी पर क्लिक करें और यहां पर मिलेगा बेग्राउट यूजर्स लिमिट और उनको जो ही दोस्तों है आप डीप स्लिपिंग मोट पर डालने से क्या होगा वो जो एप है बेगराउट पर हमेशा ओफी रहेगा तो एपस को इस तरह के से बेगराउट पर क्लोस क और फिर अपडेट रहेगा तो इस तरीके का प्रॉब्लेम हो जाएगा इस तरीके का प्रॉब्लेम अप्पी डिवाइस में नहीं होगा दुबारा से तो यह सारे सॉलुशन दोस्तों आप यहाँ पर फोल्व आप कर सकते हैं बाई एनी चांस उसों मान लेज़े अपने सारे सॉलुशन की लिए प्रॉब्लेम हो रहा है तो जैररल मेनेच्मेंट कीजिए स्क्रॉल डाउन करके रिष्यट पर जाएए फ्यकटरी डेटा रिष्यट पर क्लिक करके आप यहाँ पर रिष्यट ऑपशन सेलएक कीजिए और अपने मॉभाईल को दीप कर दीजिए जैसी ही factory reset होगा आपका problem भी solve हो जाएगा ठीक है अगर mobile बार-बार switch off होते हैं तो यही सारे reason से और यही solutions आप follow भी कर सकते हैं ठीक है और दोस्तों कई बार क्या होते बेटरी connection loose होने के वज़ा से भी यह problem आते हैं device में तो अगर अगर बेटरी connection वगरा loose है तो आपको किसी technician के मदद ही लेना होगा या फिर कुछ service ने दर पर जाकि आप fix कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अमीड करते हैं आपको वीडियो पस्तेने होगा टेंक्स वर आचिंग